पत्नी के ऊपर शक करने से कितने सारे प्रॉब्लेम्स खड़े हो जाते हैं उसके बारे में मैं आपसे बात्चीत करूंगा आज ये वीडियो में ताहिए आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन तथा वैसन मुठी तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं ये जो लड़का मेरे पास में लाया उमर करी 35 साल की 38 साल पहले शादी हुई उसको पहले सी ऐसा था कि मैं सेक्स कर पास में रखना चीए तो बहुत बार ऐसा था कि वीरिया मतलब सेक्स करने के सम्मोह करने के समय वह वीरिया अंदर गिराता भी नहीं था गिराने के पहले निकाल लेंगा और उसको ऐसे दबा देगा हाला कि उसने बड़े मुश्किल से दो तिन बारी सक्सेस्फुल सम्मोह क्या होंगा और एक तीन-चार मैंने बाद मैं ऐसा मालम पड़ा कि उसकी पत्नी जो है उसको गर्मधाराना हुई है प्रेग्नसी है अब इसके में मैं डाउट चलो हो गया कि मैंने सिर्फ दो तिन बारी संभोग सक्सेस्फुली किया है अब दो तिन बार संभोग करने में अब उसको सम्झाने सम्झाने में लोगों को मतलब बहुत आगए किस तभी करने कि उपर और बहुत और तोर मतलब कव onlyैने मेंche नंगें सम्झाना हो तो कि मैंने कि मैंने सेग्स करने का वाएफ के साथ books मुझत इनसे करते लिए खी आगोने हो और झीला। ड़ेब रहए हुपवाय को तो पुदि क्या नहीं तो करता हों तो फिर और इसका सभड़ होगा यह मेरे तुरब करति नहीं मेरी केशुचयों करता हुँ इसे वह आधन सभेञा प्रणने सब्सक्राहता हुआ मेरे पुरूट को हो गया हुआ है यह आपको बताने का है एक बार भी संबो करने से बच्चा हो सकता है ऐसा नहीं कि उसके लिए 10-15 बार करना पड़ता है नंबर एक क्योंकि आप कौन से समय पर करते हैं और नंबर दो यह जब ऐसा होता है कि जब आदमी सेक्षोली वो फिट ने रहता या सेक्षोली उसके मन में डाउट है तो फिर वाइफ के परती उसके शक चलो जाते हैं और फिर वो कंटीनली शक करते रहता है अभी यह जो लड़का है यह आठ साल होगे शादी को अपने पतने को बाहर कहीं घुमाने ले जाएंगा नहीं बा बाहर गाएंगे डॉक्टर के कास में जाएंगे फिर वहां कुछ तभी गड़बड़ करेगी है एकदम जैसा उसने जेल बना के रखा हुआ है घर में और उसको शक है कि दोनों बच्चे जो अपने वो अपने खुद के नहीं है इसका बाहर कही है और वो जीवन जी रहा है वो कोई कमपनी में काम कर रहा है वहां जाता है कमाई करता है घर में लाएगा मगर घर में अपने उनके उपर भी शक करेगा उसके पिताजी के उपर शक करेगा कि नहीं मेरे पिताजी के और मेरे पतनी के संबन होंगे भाई के उपर शक करेगा और वो मतलब ऐसा वाइलन प्रवाइफ के उपर बाइफ के उपर कंट्रोल रखे हुए वाइफ तंग आगे कि कहीं बाहर आना जाना नहीं है कि माय के जाने का नहीं कुछ नहीं करने का है और खुद भी उसके उसकी जो इच्छा है वो पूरी करता नहीं है इस तरह का जीवन जिरा है जब उसको मेरे पास में लाया तो मुझे दिखा कि यह तो पैरनाडी स्कीजोफ्रिया का पक्का पेशेंट है उसको डाइग्मन ने पैरनाडी स्कीजोफ्रिया किया मैं अभी पि आप बोलते हैं तो हम उसको दवाई दे के ट्राइ कर सकते पहले हम तो इतने तंग आ गए कि अभी वह मर गया तो चलता है को कुछ भी कर आप उसको अच्छा करो उसको इने शौक ट्रीटमेंट चलो गया तीन इसी ती मतलब तीन शौक में उसको इतना फरक हो गया और घर क आपके लोग इतने खुश हो गए बोले हम आठ साल तो फालतू कमा इसमें मुझे आपको वताने का है कि लोग घर में अपने अपने दिमाग से इलाश करते रहते हैं उनको लगता कि नहीं है तो उसका सवाव है शकिला सवाव है चलाओ और चलाते रहते हैं एक्टिली पैर का जीवन और लोगों का जीवन अच्छा जी सकते है तो यह वीडियो जाना लोग उनको फैला आपको जो भी लगता है कि आपके इर्दगिरत कोई शकीले लोग है डेफिनेटली उनको वीडियो बताओ एक तो वह अच्छा हो जाएंगे वीडियो देखके कि अपने शकीले सवापना बदल बदलना पड़ेंगा या उनके इर्दगिरत के लोग उनको ट्रीटमेंट के लिए लेका जाएंगे आपको वीडियो अच्छा लागा तो जरू शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक्यो बेरी मुअच्छ मुअच्छ